जैश्री राधारानी सरकार की जैश्री क्रिश्न भगवान की जै करवा चोथ वरत की मंदर शिवनसी वाले महात्मा यूडिप चलने के उड़ से हम आप सभी भक्तों का हार्धिक बिनंदन करते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे हिंदू धर्म में करवा चोथ के वरत का बहुत जादा महत्व बताया गया है महिलाएं करवा चोथ का वरत अपने पती की लंबी आयो की कामना के लिए रखती है और करवा चोथ का वरत एक ऐसा वरत है जिसमें पानी भी नहीं पिया जाता महिलाएं करवा चोथ का वरत रखकर पानी भी नहीं पीती है तो भगवान की कृपा से महीलाएं करवा चोथ कवरत अच्छे से निभा लेती हैं लेकिन जो महीलाएं प्रेगनेंट होती हैं जो महीलाएं गरबवती होती हैं ऐसी महीलाएं करवा चोथ कवरत कैसे रख सकती हैं उसी के बारे में आज इकिस विशेश वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं तो पहली बात ये है कि करवा चोथ का वरत जैसे कि आप सभी जानते हैं निर्जल रखा जाता है कुछ भी नहीं पिया जाता पानी तक भी करवा चोथ के वरत में नहीं पिया जाता तो आम तोर पर तो सभी महिलाएं भगवार की कृपास से करवा चोथ का बीना पानी पिये रख लेती हैं लेकिन परिशानी उन महिलाओं के लिए होती है जो गर्भवती होती हैं जो प्रेगनेंट लेडिस होती हैं उनको करवा चोथ का वरत रखने में परिशानी का सामना करना पड़ता है क्योंकि करवा चोथ के वरत में तो पानी भी नहीं पिया और जो pregnant lady है जो गर्भवती इस्त्री है उसके लिए करवा चोत का वरत रखना बड़ा मुश्किल सा हो जाता है क्योंकि हो सकता है कि गर्भवती इस्त्री को दवाई लेनी पड़े जैसे डोक्टर ने सलहा दी हो जैसे डोक्टर ने बताया हो दवाई लेनी पड़ती है और जीव की रक्षा के लिए माता को हर रोज खाना पीना अवश्य पढ़ता ही है तो ऐसी वस्था में करवा चोत का वरत कैसे रखा जा सकता है वही हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं तो हमारे हिंदू धर्म गरंथों में एक विवस्था दी गई है कि अगर करवा चोत का वरत कोई गर्बवती इस्त्री रखना चाती है कोई प्रेगनन्ट लेडी रखना चाती है तो वो खुशी से करवा चोत का वरत रख सकती है क्योंकि ऐसी महिलाओं के लिए विशेश छूट दी गई है जो गर्बवती इस्त्री हो जो प्रेगनन्ट लेडी हो वो करवा चोत का व वरत में दवाई लेने में कोई मना ही नहीं है अब दवाई लेनी है तो पानी भी साथ पीना ही पड़ेगा हो सकता है चाई पीनी पड़े या हो सकता है दूध पीना पड़े निम्बु पानी पीना पड़े तो गर्बवती इस्तरी को ये विशेश शूट होती है कि वो करवा करवा चोथ के वरत में दुवाई ले सकती है, पानी पी सकती है, दूद पी सकती है, निम्बू पानी और चाई पी सकती है, क्योंकि उसके घर्व में एक जीव पल रहा है, तो घर्व में पल रही संतान की रक्षा सबसे पहला धर्म माना जाता है, तो हमारे हिंदू धर्म गर नियम ये है कि आवश्यक्ता पढ़ने पर ही इन सब चीजों को लेना चाहिए आवश्यक्ता है तो दवाई अवश्य लीजिए आवश्यक्ता है तो पानी चाए दूद या निम्बू पानी अवश्य पीजिए इसमें कोई भी मनाही नहीं है गरबवती इस्त्री अगर पाई लेनी है या पानी पीना है या दूद निम्बू पानी या चाय पीनी है तो ये मजबूरी होती है इसलिए ऐसी महिला का जो करवा चोत का वरत है वो निर्जल वरत ही माना जाएगा अब अगली बात करवा चोत के वरत में गरभवती इस्त्री कई बार बैठ भी नहीं सक तो ऐसी वस्था में साइकाल में करवा चोत का पूजन कैसे किया जा सकता है किस तरह से पूजा हो सकती है तो ऐसी इस्तरी के लिए एक नियम है जो घरबवती इस्तरी है प्लेगनेंट वूमेन है उसके लिए एक नियम है कि वो एक जगा पर बैठ कर ही करवा चोत का पूजन क तो गर्बवती इस्त्री को प्रेग्रेंट वुमेन को ये स्वम ही देखना होगा कि उसके श्रीर में इतनी शक्ति है कि वो अच्छे से पूजन कर सके परिक्रमा कर सके तो उसे पूरी विदी से पूजन करना चाहिए और मानली जी उसके श्रीर में शक्ति नहीं है वो परिक् प्रेग्रेंट वुमेन के लिए हमारे हिंदू धरम गरंतों में विवस्था दी गई है कि वो बिस्तर पर बैठ कर ही पूरी श्रधा भावना से पूजन कर सकती है उसका वो पूजन भी संपूर्ण पूजन माना जाएगा करवा चोत का पूरा फल उसको वश्य मिलेगा ही मिल शिर्मत भगवद गीता में भगवान शिक्रिशन जी अरजुन को गीता का उपदेश देते हुए कहते हैं कि है अरजुन जो मनुष्य जिस भावना से मेरी शरण में आता है उसको उसकी भावना के अनुरूप मैं पल दे देता हूँ तो करवा चोत के वरत में जो प्रेगन होने के कारण उसे दवाई भी लेनी पड़ सकती है पानी भी पीना पड़ सकता है गर्भ में जो शीशु पल रहा होता है उसको भूख लगती है लेकिन मा अगर कुछ ही खाएगी तभी उस शीशु की भूख मिटेगी इसलिए मा को भी कुछ खाना ही पड़ेगा और चाए द तो अगर घर्भ वति इस्त्री ऐसी अवस्था में है कि वो चंदरदेव के दर्शन कर सकती है तो उससे चंदरदेवता के दर्शन करके वरत को खोलना चाहिए अगर ऐसी अवस्था में वो नहीं है कि वो चल फिर सकती हो तो अपने बिस्तर पर बैठे बैठे ही वो मन की भ भावना से चंदर देव को अर्धे दे सकती है मन की भावना से चंदर देव को अर्धे दिया जा सकता है तो भी वरत संपूर्ण माना जाता है मन की भावना से चंदर मां के उदे होने के बाद आप मन की भावना से ही मन ही मन चंदर देव को अर्धे दे दीजिए और वरत को ख रही जीव की रक्षा सबसे बड़ा धर्म माना जाता है ये भी नियम भगवान के ही बनाए हुए हैं तो गर्बवती इस्त्री अर्थात प्रेगनट वूमेन करवा चोत कवरत कैसे रख सकती है ये सारी जानकारी हमने आपको यहां पर दे दी है फिर भी आपके मन में कई प्र नेवाद भगवान श्री राधा कृष्ण जी की अनंत कृपा सदा आप सब पर आपके परिवार पर बनी रहे इसी मंगल कामना के साथ जैश्री राधारानी सरकार की जैश्री कृष्ण भगवान की जै करवा चोत वरत की जैजैश्री राधे जैजैश्री राधे जैजैश शीराधेशाम